हेलो ब्यूवर्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल डेली हेल टिप्स पे अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हो तो आप इसे वन टाइम सब्सक्राइब करें और बैक एंड प्रस करें ताकि आपको मिलती रहे हमारे हैं न्यू वीडियो की अपडेट्स दोस्तों आज किस वीडियो में मैं आपका बतानी वाली हूँ बासी मौ अजवाइन का पानी बीने से होने वाले घजब के फायदों के बारे मी जी हां दोस्तों आमतोर पर ना नमकीन, पराठे, पूरी और साथी मत्री का स्वाध बढ़ानी वाली अजवाइन सेहत के धिया से बहुत ही गुनकारी होती है और साथी साथ दोस्तों अजवाइन के छोटी छोटी से बीचों मेना ऐसे गुनकारी तत्व मौजुद होते हैं जिनसे आप अभी तक अंजान हैं मैं आपकी चानकारी के लिए बतादू दोस्तों अजवाइन मेना 11.9 प्रतीशत डाइटरी फाइबर के साथी 38.6 प्रतीशत कार्बो हाइडरेट्स और साथी 15.4 प्रतीशत प्रोटीन इसके लावा दोस्तों इसमें ना 7.1 प्रतीशत मिनरल्स पाई जाते हैं जैसे की फॉस्फरोस, कैल्शियूम के साथी आइरन जैसे तत्व हमें इसमें मिलते हैं जो कि कई तरह के हेल्फ बेनिफिट्स हमें देते हैं और ना दोस्तों अच्वाइन में जो है थायमॉयल होत जो कि इसे एक अलग स्वाद और सती महग प्रदान करता है और दोस्तों इतना ही नहीं अच्वाइन ना पेट से संब्दित कई तरह के रोक दूर करने में कफी जिदा रामबान इलाच का काम करती हैं ऐसे में अच्वाइन की तरह ही अच्वाइन का पानी भी हमारे सिहत को क पास करके तब दोस्तों जब आप सुभा में खाली पेट इसे पीते हैं तो आईए जाने खाली पेट अच्वाइन का पानी यानि की कैरम सीड्स वाटर पीनी से क्या हजब के फाइड़े होंगे जिन्हें जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे लेकिन दोस्तों उससे पहले मै पानी में भिगो दी छे और रात भर के लिए से छोड़ दी छे और अगली सुभा आप इस पानी को उबाल ली छे और इसे चान ली छे पिर इसके बाद में ना फ्रेंट्स इस पानी को थंड़ा कर ले और खाली पे इस सुभा सुभा इसका सेवन करे लेकिन दोस्तों याद रखिए जो आप दो चम्मच अजवाइन को ले रहे हैं वो बहुत ही कम आत्रामी होनी चाहिए चम्मच यानि कि बड़ी चम्मच आपको नहीं लेनी है छोटी आपको दो चम्मच अजवाइन ही लेनी है तो दोस्तों अजवाइन का पानी पीनी का जो सबसे पहला फाइदा है वो है रोजाना सुबा खाली पेट यान की बासी मूना दोस्तों जब आधा कब जो है अजवाइन का पानी पीते हैं तो इसे शुगर लेवल ना कंट्रोल में रहता है यानि की दोस्तों इसे पीनी से डाबिटीज हुनी का रिस्क ना कम रहता है इसलिए अगर आपको डाबिटीज है शुगर की प्रॉबलम है तो आप रोजाना सुबा खाली पेट यानि की बासी मून अजवाइन का पानी ज़रूर पीएं और दोस्तों अजवाइन ना दान दर्द यानि की जो आपको टूथ पेन होता है उसे दूर करने के साथ आपके मूगों ना स्वस्त बनाये रखने में भी काफी ज़िदा मददगार साबित होती है ऐसे में दोस्तों जब कभी भी आपको दान्तों में दर्द हो रहा हो या फिर आपके मूँ से किसी तरह की बैट स्मिल आ रही है तो ऐसे में ना दोस्तों अजवाइन के पानी से कुला जरूर करें क्योंकि दोस्तों अजवाइन में मौझुद थैमौल ना दर्द से तो आपको रहा दिलाता ही है साथी साथ आपके मुँझे जो बद्बो आ रही है उसे भी दूर करके आपके मुझे तास्की प्रदान करता है इसी लिए आप इसके पानी से कुलाव जरूर कीचे और दोस्तों अजवाइन का पानी पीने का अगला फायदा है सिर्दर्द और सती कॉंजिशन से आपको छिटकारा दिलाता है जी हां दरासलना अजवाइन का पानी पीने से या फिर इस पानी की भाप लेनी से यानि स्टी मनी से सिर्ददत औरसाथी, Aww के कॉंडिशनिंग बहुत रहात मिलती हैं। और ऐसा इसी ही हिए थिये होता है दोस्तों कि क्युंकि अजवायम में बहुत सारी तेस महाय होती हैं। तो ऐसे में दोस्तों जब आपापई इसे-पानी में उबालते हैं तो ये तेज महक वाले पानी की भाब को जब आप अंदर लेते हैं तो फिर आपको सिर्दर्द और सती सुखाम के साथी छाती पर जमे फेलगम से काफी जल्दी रहात मिलती है क्योंकि दोस्तों यापके छाती पर जमे बलगम को तोड़ने और सती उसे पतला करने का काम करता है जिससे साइनस के साथी कॉंजिशन और सरदर्द में आपको काफी सिदा अराम मिलता है और दोस्तों अगर आपको ना अपने दिल यान की हार्ट की सेहत का खयाल है तो ऐसे मिया आप रोजाना खाली पेट अजवाइन का पानी जरूर पियें क्योंकि दोस्तों अजवाइन में ना नियासीन और सती थैमल भरपुर मता में होता है और सती साथ इसमें कहीं तरह के विटामिन्स भी बाय जाते हैं जो कि हमारे हार्ट यान की रिदे को स्वस्त बनाये रखते हैं और सती साथ इसे पीनी से बलड सेकिलिशन भी बहतर रहता है इसी कि दोस्तों अगर आप भी अपने हाट को हेल्दी रखना चाते हैं तो रोजाना खाली पेट अजवाइन का पानी ज़रूर पीए और दोस्तों अजवाइन का पानी ना डारिया यान की लूज मुशन्स में भी काफी सिदा कारगार होता है अजवाइन का पानी का सीवन ना दिन में दो बार टॉनिक की तरह किया जा सकता है तो इसे क्या होता है कि फ्रेंक जो लूज मुशन्स होते हैं आपको उसमें बहुत जल्दी रहात मिल चाएगी और ना दोस्तों आपको रात में नीन नहीं आती हैं और सती आप रात भर करवटे बदलते रहते हैं तो ऐसे में सुनी से पहली भी ना आप जो एक कप अजवाइन का पानी पी सकते हैं इसे पीनी से ना दोस्तों आपको जो है नीन अच्छी और सती गहरी आएगी इसे दिय अगर आपको ये problem है तो आप अजवायन का पानी ज़रूर पिए और ना दोस्तों अजवायन का पानी ना आपके पेट के दर्ट को कम करने का एक बहत्री निलाज है ऐसे में रोजानाई से पीनी से ना आपके पेट के दर्ट में आपको रहत मिल जाती है और साथी साथ ये Acidity को भी कम कर देता है जसमें अत्यदिक मात्रा में आपके पेट में जुए Acid या फिर अमलकास तृआब होता है और ऐसे में न दोस्तों Acidity के वज़ा से चुए आपके स्टमक में जलन और साथी फिर खटी डकारे आने की समस्या भी हो जाती है ऐसे में अपच, एसेडीटी, साथी-साथ पेट में दर्थ होनी पर अच्छवायन का गुंगुना पानी पीनी से आपको काफी जिदा अराम मिलता है और आप चाहें तो दोस्तों अच्वायन काला नमक और साथी चुटकी भर हिंग को गुंगुने पानी के साथ भी ले सकते हैं इससे भी आपके पेट में होने वाले रोगों से आपको चुटकाला मिलेगा और दोस्तों कई महिलाओं को ना पीरियर्स के वक्त जो है कमर और सती पेट के निशले हिसे में बहुत दर्ड यान की बैक एंड लोवर स्टमक पेन बहुत स्यदा होता है ऐसे में गुनूने पानी के साथ अजवाइन लेनी से ना दर्ड में काफी जल्दी रिलीफ मिलेगा लेकिन दोस्तों इसके लिए आप जो है ना सिर्फ आधी गलास ही अजवाइन का पानी पीएं क्योंकि अजवाइन की तासिर गर्म होती है ऐसे में ये बीरिंग को बढ़ा सकती है इसलिए आप सिर्फ आधा कप जो है अजवाइन का पानी पीकर इस दर्ड से चुटकारा पा सकते हैं और दोस्तों अजवाइन से ना गाठिया के रोग में भी काफी जिदा अरा मिलता है इसके लिए अजवाइन के चूरन की पोटली बना करना घुटनों में सिखनी से आपको काफी जिदा फायदा होता है और आप चाहें तो आधक अजवाइन के रस में यानिके अजवाइन के पानी में सौट यानिकी जो ड्राय जिंजर आती हैं उसे मिलाकर पीनी से बिना गाठिया रोग में आपको चुटकारा पानी में काफी जिदा मदद मिलती हैं इसी लिए आप इसका सेवन जरूर कीजिए और दोस्तों खाली पेट ना अजवाइन का पानी पीने से ये गुर्दे में जो पत्री यानिकी जो किद्नी स्टोन्स होते हैं और ना दोस्तों क्योंकि अजवाइन जो है मुतराश है यानिकी जो हमारा ब्लाइडर होता है उसे साफ करने में काफी जिदा मदद करता है इसी लिए हमारी कीद्नी हमेशा हेल्दी रहती हैं इसी लिए गर आपको कीद्नी से चुड़ी कोई भी प्राब्लम हो तो आप अजवाइन का पानी ज़रूर पिएं और दोस्तों यदि आपको पेटफुलनी की बीमारी है तो ऐसे में आप परेशान ना हो क्योंकि दोस्तों ऐसा हुनी पर नियमी तुर्प से अजवाइन का पानी पीनी से आपको पेटफुलनी की समस्क्या से चुड़कारा जरूर मिलेगा इसी लिए जब कभी भी आपका पेटफुल रहा हो तो ऐसे में आप अजवाइन का पानी बना कर जरूर पिएं खाली पेट बासी मोना अजवाइन का पानी पीने से यूरिन इंफिक्शन ठीक हो जाता है इसी लिए अगर आप कई दिनों से यूरिन इंफिक्शन से परिशान हो तो अजवाइन का पानी लगातार ना दिन में जोए एक बार तीन से चार दिन तक पिएं आपको फैदा जरूर होगा और दोस्तों सर्दी जुखाम और सती गले में होनी वाली तकलीफ जैसे की गले में दर्टक की परेशानियों में अजवाइन का पानी अच्छुक दवा की तरहां काम करता है और इसके सेवन से सर्दी जुखाम एवं फ्लू जैसे वारल सांक्रमनों से दूर रहा जा सकता है और दोस्तों इसमें ना एंटी वारल प्रापटीज मौज़द होती हैं जिन से हमें इन सभी समस्याओं से रहात मिलती हैं इसलिए अगर आप ना सर्दी जुखाम से परेशान हैं तो अच्वाइन के पानी में ना एक चुटकी काला नमक मिलाकर पिएंगे तो इससे आपके ना खासी सर्दी जुखाम सभी तरह के परेशानियां दूर हो जाएंगी और साथ ये इम्यून सिस्टम को मजबूत भी बनाता है जिसकी आपके बोड़ी या बीमारियों की चपेट में आने से बचवाएगी और अच्वाइन का पानी पीने से ना हमारे शरी का मेटाबॉलिसम बढ़ता है जिसके वज़ा से काप सथा फैट बन होने की प्रक्रिया शुरू हो जाती है तो दोस्तों अगर आप भी अपने बढ़तेवे वज़न से बहुत सीधा परेशान है तो फिर को जिनों तक ना आप जो है इस नुसके को जरूर आजमाए यानि कि अज़वाइन का पानी पिए और असर देखिये क्योंकि दोस्तों अज़वाइन के पानी को ना पंदा दिन जो है लगातार और साती रोजाना पीने से आपको फाइदा जरूर मिलेगा वैसे तो आपको इसका असर मातर साथ दिनों में दिखने लगेगा और ना दोस्तों इस पानी को पीनी से आपका 5 किलो तक का वजन कम होगा और अगर आप जो है किसी बीमारी से पेड़ित नहीं है तो आपका जो वेट लॉस प्रोसेस है ना वो फास्ट होगा इसलिए आप अजवाइन का पानी बना कर जरूर पिये और अपने बढ़तेवे वजन को खटाएं और ना दोस्तों अस्थमा के मरीज जो है यदि रोज़ाना अजवाइन का पानी सुबा खाली पेट पीते हैं तो इससे कुछी दिनों में ना उन्हें इस बीमारी से शुटकारा पानी में काफी जिदा मदद नी लेगी और सकती धीरे धीरे से उनकी ये समस्या खत्म भी हो जाएगी इसलिए अगर आपको अस्थमा की प्राबलम है तो ऐसे में आप अजवाइन का पानी वो भी सुबा बासी मुझ जरूर पिएं तो दोस्तों ये थे सुभा बासी मो खाली पेट न अजवाइन का पानी पीने के घजब के फायदे अगर आपको भी इन में से कोई भी प्राबलम होती है तो आप तुरन जाएए और अजवाइन का पानी मना कर पिए और हमेशा हेल्दी रहिए अगर आपके लिए ये वीडियो useful and informative हो तो आप इस वीडियो को एक like कर दीशेगा share कीशे अपने friends and family में और अगर आपको वीडियो से related कोई भी curious हो तो आप हमें इंचे comment section में पूस सकते हैं हम आपका reply ज़रूर देंगे तब तक के लिए take good care of yourself, bye